असलाम नेकम दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपका बताऊंगा कि बिटकोइन की रेंज क्या होगी इस 24 गंटों में यानिके नेक्स्ट चॉबिस गंडे हैं इसमें बीटी सी और एथीरियम कैसे मुवमेंट करेंगे और हमें एक रेंज मिल जाए ना बिटकोइन की तो मैं आज मैं आपको एक रेंज बता दूंगा डाउन साइड पर भी मैक्सिमम लोग कितना हो सकता है और अपसाइड पर विटकोइन इस टाइम उसके मिड में चाह रहा है ताकि आप लोगों को सही से पता चल जाए कि विटकोइन ऊपर में रेंजिस्टेंस के करीब-करीब है त जो फ्यूचर ट्रेडरुस हैं उनको उनके लीए बैनिफिट हो सकता है और अगर स्पोर्ट के क्रीब-करीब है तो स्पोर्ट और फ्यूचर दोनों ट्रेडर्स के लिए ये बैनिफिशल हो सकता है और विडियो बहुत क्यूंती होने vaar हैं अगर decorated ग्यून चैनल करने सब Tuesday हो गया है लेकिन Bitcoin अभी कोई खासी मुवमेंट नहीं कर रहा है जब से फर्वरी स्टार्ट हुआ है छे दिन हो गए है मार्किट कोई खासा मुवमेंट नहीं कर रही स्टक होके बैठे होंगे बहुत से लोग बलबता आपको एक Coin दिखा दू के टाओ जो टोकन है बिनास पर नहीं है बिल यह अभी फिला लिस्ट नहीं हुआ लेकिन यह इतना ज़्यादा अप जा चुका है कि आप लोगों की सोच है आप देखे नियू आर्ल टाइम हाई इस Coin ने बना दिया है और नियू आर्ल टाइम हाई बनाना कोई असान काम नहीं है किसी भी Coin के लिए इतनी ग बताना था AI बेस्ट है और मैंने आपको पहले ही बताया था कि AI का जो ट्रेंड है वो चल रहा है चलता रहेगा पोलका डॉट एको सिस्टम के साथ लिंक है और डेफिनिल्टी पोलका डॉट भी आई थिंक शायद पोलका डॉट भी अब जोहनास के बारी है उपर आने की का करेश कर जाएगा डाउन आजाएगा मैंने का वहीं रहेगा जाप जाएगा आपके सामने हैं वहीं के वहीं हैं मजूद है तो अब 42,935 पर इस वक्त मजूद है बिट कोई जा मैं वीडियो बना रहा हूं इसकी रेंज मैं आपको बता दूँ इसकी रेंज डाउन पर जैन नहीं के यह रेंज है 42,100 से लेकर 43,500 अगर आपको 43,500 करोस नहीं करता दिखाई देता तो फिर यहां से जो फ्यूचर ट्रेडर्स हैं वो इसकी ट्रेडर लगा सकते हैं शौट की सही है अच्छा उसके लिए क्या होगा आप जैसे प्रॉफट में आए थोड़ा बहुत अगर यह नहीं के 42,900 है ना अगर 42,200 तीन सो पर आता है तो सपोर्ट ट्रेडर्स और फिचर ट्रेडर्स दोनों बिटकोईन को यूटिलाइस कर सकते हैं बाय कर सकते हैं और जैसे यह 800-900 की तरफ आए तो इसको क्लोस कर दीजेगा यह रिंज मैंने आपको आज की बता दी ह 42,100 से लेकर 43,500 क्योंकि मेरा मकसद है आप लोगों को बताना अगाही देना कि नेक्स्ट यह है क्योंकि मार्किट स्टक कोई पड़ी है कोई बिग मुवमेंट नहीं आ रही है बिग मुवमेंट आए तो फिर ही बन्दा बताए ना अगर खुदाना खासा 42,100 को यह क्रोस कर जाता है और नीचे ट्रेयर करना शुरू कर देता है तो फिर फर्दर एक रस्ता कुल जाएगा जो कर जाएगा तो फिर ज्यादा डाउन आना शुरू हो जाएगा लेकिन मुश्किल है अभी फिलाल आप ट्रेंट पर हैं किसी भी वक्त यह 43,500 को क्रोस कर गया तो यह 44,000 से और इसको आपने बिल्कुल हरकिस अथिरियम को नहीं बोलना 2310 से नीचे अगर यह ट्रेड करना शुरू कर दे तो फिर बाइसो पचास तक भी यह जा सकता है लेकिन अगर अब ट्रेंट की बात करें तो यह फिर 24,000 की जानी जाएगा उस से ज्यादा अभी फिलाल यह पचास पर तहीसो नज़र 2350 पर नज़र आए तो क्लोज बस ऐसी ही शौर्टर्म स्कैल्पिंग आप कर सकते हैं शौर्टर्म के लिए तो यह एक बेहतरीन रिंजिस थी बाकी निया कोईन जो लिस्ट हुआ है रोनन इसके बारे में जो हैना थोड़ा बहुत मैं आपको चल बाएगा उसके बाद हम देखेंगे बजीद कितना यह डाउन जा सकता है तो फिर हम इसको यूटिलाइस करने के अगर आपने यूटिलाइस करना भी है किसी को किसी कोईन को तो हमारे लिए हैलफूल टोकन जो होंगे वो होगे आल्ट अल्ट और उसके बाद एए आई यह आपने अपने पोर्टफॉलियों में लाजमी शामल करना है अगर आपने अगर नहीं शामल किया अभी तक तो आप लोग कर सकते हैं आल्ट और एई आई दोनो एए से शुरू होते हैं तो यह कोईन जो जबरदस हमारे लिए फादा मन्साबद हो सकते हैं सही है बाकी डिस् कर अपने इस।